असलाम लेकुम वियोर्स, आस बहु के किचन में आप सबको वेलकम करते हैं और आज हमारे किचन में बनने लगी है जी एपल सिनमन डिलाइट तो शुरू करने से पहले अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैड आइकन पर क्लिक कीजिए तो जी एपल सिनमन डिलाइट के लिए हमें जो चीजे चाहिए वो में आपको बता देती हूं देके सिंपल से इंग्रेडियेंट से लेकिन इसके साथ जो स्वीडिश बने की वह बहुर टेस्टी बनती है तो जी हमारे पास है जी दो एपल बड़े साइस के म करेंगे मैं क्योंकि दो आपस के साथ बिना रही हूं तो मेरे पास तकरीबन धाय चमच चीनी है वह साथ मेरे पास एक कप पानी है तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं तो यह देखिए एक एपल को मैंने छी लिया है आपके पास इस तरह से यह पीलर तो होगा अब आपन को मेहंदर से इस तरह से खाली कर लिया है सीड़ निकाल लिये हैं एक राउंड वाला पीलर आता है अगर आपके पास वह है तो फिर तो बहुत बैस्ट है अगर वह नहीं है तो इस तरह से आपने इसको कर लेना है और थोड़ा सा टेड़ा भी हो जाए तो कोई मसला नहीं ह यह देखें उपर से तो यह बिल्गुँ सीदा वाला होल बनावा है यहां से थोड़ा सा टोट गया तो आपने परेशान नहीं हो न इसथरह से आपने डूनों एपल बोल्धेको कड़ेना है ऑके जी यह देखें इनको मैंने इस तरह से काट लिया है इतने इनकी लेयर आप इसको थोड़ा सा एक बॉइल आने देंगे यह अच्छे से जड़ा गरम हो जाए और चीनी मेल्ट हो जाए इसके लिए कोई भी नॉन्स्टिक पैन या इसकी कोई पावंदी नहीं है आप किसी भी पैन में बना सकते हैं अब यह जो एपकल हमने काटे हैं इस तरह से इसमें मैं जोड़ दूंगी और जब इनका कलर थोड़ा से चेंज होगा यानिके मुझे पता चलेगा कि थोड़ा से सॉफ्ट हो रहे हैं तो फिर मैं इनके साइड चेंज कर दूँगे तो यह देखी जी थोड़ा सॉफ्ट हो गए हैं बड़े हितियास से इसको दूसरी तरफ से मैं इसको ऐसे पलड़ दूंगी क्योंकि मैं नोंस्टिक यूज कर रही हूं तो आपने अगर नोंस्टिक यू करेंगे इसको टर्न करेंगे इस तरह से सारे टर्न हो गए और आप में इसको एक मिनट तक दूसरी तरफ से पकाऊंगी और फिर मैं इसको निकाल लूँगे आपने बिल्कुल हल्वा सा नहीं करना यह थोड़े से क्रंची क्रंची से ही रहेंगे ओके जी यह दूसरी तरह से भी हो गए है तो अब आप इनको बाहर निकाल लेते हैं और आपने खोशिश करनी है कि उसी चीज में इसको निकालें जिसमें आपने इसको सर्फ करना है यह देखें यह मेरे पास डिश है इसमें मैं इनको निकालने लगी हूँ यह देखें ता के इसमें डाल देंगे इसी तरह से यही स्टेप हम रिपेट करेंगे और अगर आप ज्यादा कॉंटिटी में बना रहे हैं और आपको लग रहे हैं कि पानी जो है वो कम हो गया है बीच में तो आप इसमें साथ पानी एड़ करके थोड़ी शुगर और आड़ कर सकती है ओके जी अब सारे आपल जो है वहां हमने निकाल लिया है और जो दाड़ चीनी के पीसीज है इनको मैं बाहर निकाल लूँगी और यह देखें यह थोड़ा सा बिल्कुल हमारे पास यह बच गया है इसको आपने वेस्ट नहीं करना यह जो हमने एपल निकाल लिये हैं इसको म हमने सर्फ करना है और प्रेजेंटेशन भी आपको दिखाएं सो यह देखें विवर्स हमारे मज़दार सा एपल सिनिमन डिलाइट बिल्कुल रेडी हो गया है और इसके ओपर मैंने डाली है क्रीम और इसको इसी तरह से प्रेजेंट कर दिया है सिंपल सा आप लोग जब इ रिपिंग रुख कर सकते हैं कि नहीं तो वो यूझ नहीं करेंगे क्यूंकि वो मीथी होती है और आपळ भी मीचा है तो वह बहुत ज्यादा आप एक स्वेड फ्लेवर देगा जो नॉर्मल क्रीम कं यूज करते हैं यह ज्यादा मीथी नहीं हो एक सूइट नहीं तो एक स everything for you, Allaha Peace!